Dosto es video me हम बात करेंगे BSNL के एक नए प्लान के बारे में और ये नॉर्मल फाइबर वाला प्लान नहीं है, तो ब्रॉडबैंड का, बट ये ADSL वाला प्लान है। तो डिटेल में बात करेंगे, एकदम कम प्राइस में इन्होंने अभी अभी लॉन्च किया है ये प्लान। तो ये क्या प्लान है, क्या स्पीड होने वाली है, क्या जीबी डेटा आपको मिलने वाला है, सब कुछ डिटेल में बताऊँगा आफ्टर this intro. दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर BSNL ने अभी अभी एक नया प्लान लॉन्च किया है ब्रॉडबैंड में और ये फाइबर वाला प्लान नहीं है। ये जो नॉर्मल कॉपर वायर आते हैं उसमें जो प्लान चलता था, जो कि DSL line या ADSL line, DSL line आजकल ख़त्म ही हो गई है, ADSL line चलती है अभी। तो जो ADSL line है उसमें अगर आपको कोई प्लान लेना है, नए कस्टमर हैं आप, तो आप ये प्लान ले सकते हैं जो कि है 299 रुपीज़ का, यानी कि सिर्फ तीन सौ रुपये में आपको ये प्लान देखने को मिलता है, जिसमें सौ जी बी डेटा मिलता है आपको और साथ ही साथ जो स्पीड मिलती है वो मिलती है दस एम बी पी एस की सौ जी बी तक। और अगर आपने सौ जी बी ख़त्म कर दी तो उसके बाद आपको दो एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी और वहाँ पर आपको दो M B P S unlimited data मिलेगा। अब देखिए ये ADSL plan है, इसमें आपको ऐसा नहीं है कि अच्छी खासी स्पीड मिल जाएगी। दस एम बी पी एस की स्पीड ये बोल रहे हैं दस एम बी पी एस की मिलेगी नो डाउट, बट जब अपलोडिंग स्पीड की हम बात करें तो वो दस एम बी नहीं मिलेगी, वो आपको दो तीन या चार मैक्सिमम, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगी, क्योंकि ADSL में अपलोडिंग और डाउनलोडिंग दोनों सिमेट्रिक नहीं होती, वो फाइबर में होती है। तो ये यहाँ पर आपको जो है वो देखने वाली बात है कि यार ये अगर आप ले रहे हैं नए कस्टमर है, आप आपके यहाँ पे फाइबर अवेलेबल नहीं है बट ये ADSL available है, कॉपर वायर वाला ब्रॉडबैंड अवेलेबल है, तो ये वाला प्लान आप ले सकते हैं। और ये सिर्फ नए कस्टमर के लिए। आप अगर ऑलरेडी कोई यूज़ कर रहे हैं ब्रॉडबैंड प्लान और आप सोच रहे हैं कि इसमें स्विच कर दें तो आप नहीं कर पाएंगे, वो पॉसिबल नहीं है। उसके अलावा एक और बात ये भी है यहाँ पर कि ये अगर प्लान लेते हैं, इस प्लान में अगर आप जाते हैं तो ये जो प्लान है वो सिर्फ छः महीने तक वैलिड है, यानी कि छः महीने बाद ऑटोमेटिकली आप स्विच हो जाएंगे इस वाले प्लान पे, 399 वाले प्लान पे, जो कि इनका बेसिक वाला प्लान है, जो कि दो सौ जी बी इसमें डेटा देखने को मिलता है, तो इसमें आप स्विच हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। तो ये सिर्फ उन कस्टमर बढ़ाने के लिए ऐसा BSNL कर रहा है। बट अगेन मैं यहाँ पर वही बोलूँगा कि यार सर्विस अच्छी करो, कस्टमर ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। बट अगर जब तक ये सर्विस अच्छी नहीं करेगा कस्टमर फिर ये फ्री में भी देंगे तो भी नहीं लेगा, क्योंकि अगर सर्विस जो जिस काम के लिए अगर हम ब्रॉडबैंड ले रहे हैं वो काम ही नहीं हो पा रहा है तो फिर हम ब्रॉडबैंड लेके क्या करेंगे। तो यही यहाँ पर मेरा कहना है। और बहुत ही जल्द मेरी जो मैंने फाइबर वाला लिया था उसके ऊपर एक रिव्यू वीडियो बहुत ही जल्द आने वाला है, जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा BSNL fibre के ऊपर, तो वो भी आपको बहुत जल्द मिलने वाला है। अगर आप ये वाला प्लान लेते हैं तो मेरे हिसाब से तो मत लीजिए, क्योंकि कोई बेनिफिट एक्स्ट्रा नहीं है इसमें। बट अगर आपके यहाँ पे बिल्कुल ही ऐसा है कि यार फ़ोन का नेटवर्क बिल्कुल नहीं आता है बट आपके यहाँ ADSL available है, तो यार फिर ये वाला ये वाला एक बार सोच सकते हैं आप एक बट बट क्यों निकाला ये कस्ट मतलब BSNL ने पता नहीं क्यों ही निकाला है, कौन लेगा इसको। ADSL अभी फाइबर का ज़माना चल रहा है, ADSL निकाल रहा है BSNL, पता नहीं क्यों, बट सर्विस अच्छी करेगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है वो कस्टमर बढ़ ही जाएंगे, बट प्राइस कम करने से कस्टमर बढ़ेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि सर्विस तो आपकी ख़राब हो ही रही है। तो ये यहाँ पर देखना चाहिए BSNL को। और ये फाइबर प्लान नहीं है, मैं एक और बार बता दूँ, ये एक सिर्फ ADSL वाले प्लान है जो कि कॉपर वायर से जो के थ्रू जो नेट आता है हमारे पास, जो पहले चलता था वो वाले प्लान है। फाइबर एकदम बेस्ट होता है, उसमें अपलोड डाउनलोड दोनों सेम स्पीड मिलती है और अच्छी चलता चलता भी अच्छा है अगर सर्विस अच्छी है तो। तो मैं डिटेल में बताऊँगा इसके बारे में, जो मेरा रिव्यू वीडियो आएगा उसमें, तो उसको ज़रूर से देखना आप। अभी फ़िलहाल में यही अपडेट है कि BSNL वाला प्लान लॉन्च किया है। अगर आप फिर भी लेना चाहते हैं फॉर सम रीज़न तो जाके ये वाला प्लान ले सकते हैं, और ये सिर्फ नए कस्टमर के लिए। एक और बात मैं बता चुका हूँ आपको। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है इस टॉपिक के बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर से उसका रिप्लाई करूँगा, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.